हेलो मैई टू फैमिली सो फैमिली ब्लोग चैनल में आप लोगों का स्वागत है आप कैसे हैं मैं आशा करती हूँ आप सबी अच्छे होंगे स्वस्त होंगे तो जैसा कि आप सबी को पता है कि अभी गड़ेश उत्षाव चल रहा है गड़ेश चतुर्थी चल रही है तो हमे आप पर आए हैं गड़ेश चतुर्थी मनाने के लिए मैम सर ने मुझे इं improvाइट किया है तो हमें आप आए हैं मैम और सर महराष्ट्रियन है तो यह लोग ना बहुत अच्छे से गड़ेश चतुर्थी सेलिब्रेट करते हैं फ्रेंच बहुत ही अच्छे से तो हम मैम के घर पर आ गए हैं और यहां पर रखी है गड़ेश भगवान की मूर्ती मैं आपको दिखाती हूं बहुत ही सुन्दर है लगा रहे हैं खाना और तो अभी पूजा होगी सारी चीज़े होगी तो मैं आपको सारी चीज़ें शेयर करूंगी दिखाऊंगी क्या और क्या क्या होगा तो बस आप मेरे साथ बने रहे हैं पूरे ब्लॉग में वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजे शेयर क तो यहां पर आर्ती की तैयारी होने लगी है और परशाद वगयरा रख दिया गया है यहां पर एक खाना भी लग गया है क्योंकि भगवान जी और तो जो सर हैं यह रैट कलर का जो कुटता पहने हुए हैं इमाईम है लोह का एक ही टीम था आ सभी ने One North पहने हुए है बहुत अच्छा लग रहा था तो सर तयारी करने लगे हैं आरती के लिए आप इस परशाद है इसके पाप नहीं है नहीं है आप अच्छा पॉँ कर दो आप नहीं है यहाँ अच्छा अच्छा यहाँ आप अच्छा रहाँ है प्रश अच्छा लाँ कुल बहुते हैं फ्रेंड्स यहां पर आर्थी चल रही है साउंड में और बहुत अच्छा लग रहा था कि हम सभी आर्थी कर रहे हैं लेकिन मैं आर्थी की आवाज नहीं डाल सकती हूं क्योंकि ना कॉपी राइड आ जाता है और मैंने थोड़ी सी किलिप डाली आवाज चेंज करके तो कोई नहीं फिर मुझे रिकॉर्ड करना पड़ रहा है तो हम सभी ने बारी बारी से आर्थी की बहुत अच्छा लगा यहां आके सर मैं थैंक्यों आपने जो हम सभी को इन्वाइट किया हम सभी को भगवान जी की आर्थी सेवा करने का स्वाग प्राप्त हुआ जब हम तो मैं बाया नहीं कर रखती हूं बहुत अच्छा लग रहा था फ्रेंड्स ज्यादा चीज़े मैं सूट नहीं कर पाई हूं क्योंकि सब भी आ रहे थे तो बातचीद होने लगी सभी से और फिर हम सभी ने साथ मिलकर खाना खाया तो बस आज का ब्लॉग यहीं कितम होता है अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिए शेयर कीजिए बाई